वेस्टन डीज के खिलाफ चाओ थे वननडे में हार ना सिर्फ भारतिय फैंस के लिए बलकि खुद महेंदर सिंग दोनी के लिए निराशा जनक रहा टीम इंडिया के लिए 190 रनों के लक्षे का पीछा नहीं कर पाई और महज 11 रनों से मैच नवां बैठी इस हार के लिए सोशल मीडिया पर लोग दोनी की धीमी पारी को जिम्मेदार ठहरा रहे हैं पूर्व कप्तान दोनी 114 गेंदों पर 54 रनों की पारी खेली इतना ही नहीं 49 वें ओवर की आखरी गेंद पर उनके आउट होते ही दो रनों के अंदर भारत के तीन विकेट गिर गए हार के बाद तीम इंडिया के खिलाडी वेस्ट इंडीच के खिलाडियों से हाथ मिलाने की आपचारिकता पूरी कर रहे थे उस वक्त दोनी हार के लिए खुद को जिम्मेदार मानते हुए ड्रेसिंग रूप के बाहर खड़े थे इस दोरान उनकी आखों में आशू देखे गए चालिस से खेंके इस वीडियो से जाहिर हो रहा है कि दोनी इस हार से कितने मायूस हैं वह अपनी इस धीमी पारी को कभी याद नहीं करना चाहेंगे वन अडे में दोनी एकस और आठ गेन ने सद्गोपन रमेश एकस और दस गेन के बाद दूसरा सबसे धीमा अर्धशतक पूरा किया